हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है thread stuck in device driver का एरर आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो करके देखेंगे। और प्लीज़ यार यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको एग्जाम्पल के लिए एक इमेज दिखाता हूँ। आप देख रहे हैं ये इमेज फाइल है। इस तरह का एरर आपके केस में आता होगा तो इस एरर को कैसे फिक्स करते हैं वो करके आपको दिखाऊंगा। खुद से आप इस एरर को फिक्स कर सकते हैं। इस एरर को फिक्स करने के लिए आपको क्या करना है, चलिए सबसे पहले मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले सीएमडी ओपन कर लेना है। सीएमडी ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है C M D. C M D type करते इस तरह से ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको नॉर्मल ओपन नहीं करना है, इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ओपन करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिएगा। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ओपन हो जाएगा। आपको एक चीज ध्यान देना है, आपको हमेशा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ही कमांड प्रॉम्प्टर को ओपन करना है, नॉर्मल मोड में नहीं ओपन करना है, नहीं तो काम नहीं करेगा। इसीलिए ये चीज आप ध्यान दीजिएगा कि ऐसा ना हो कि आप नॉर्मल मोड में ओपन कर लिया, आप जो मैं बता रहा हूँ वो ट्राई कर रहे हैं, फिर आप बोलोगे कि नहीं हो रहा है। इसीलिए आपको हमेशा एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ही सीएमडी को ओपन करके जो कमांड बताऊंगा वो आपको टाइप करना है। एडमिनिस्ट्रेटर मोड में कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको टाइप करना है S F C space type कीजिएगा। बाकी ये कोड आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आप वहां से कॉपी कर लीजिएगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आके पेस्ट कर लीजिएगा। पेस्ट करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंटर कर दीजिएगा। इंटर करते हैं इस तरह से चालू हो जाएगा। यहाँ पे कुछ सेकंड टाइम लेगा, इसीलिए आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है। चलिए अभी कुछ सेकंड वेट करते हैं, कंप्लीट होने के बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। आप देख रहे हैं हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से आ जाएगा। आपको ये प्रोसेस कंप्लीट होने में टाइम भी लगेगा, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। जब तक हंड्रेड परसेंट कंप्लीट नहीं होता है तब तक आपको वेट करना है। जब हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगा तो इस तरह से यहाँ पे आके एक जगह ये रुक जाएगा। ये कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, माई कंप्यूटर या दिस पीसी ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सी ड्राइव दिख रहा है, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको प्रॉपर्टी के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टूल दिख रहा है, टूल्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये दो ऑप्शन दिख जाएगा आपको। यहाँ पे आप देखिएगा फर्स्ट ऑप्शन आपको दिखेगा एरर चेक, इसके नीचे आप यहाँ पे देखिएगा चेक का ऑप्शन है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते इस तरह से मैसेज आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे स्कैन ड्राइवर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही इस तरह से स्कैनिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ भी कुछ सेकंड वेट करना है। जब तक ये हंड्रेड परसेंट ये कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक आपको यहाँ पे वेट करना है। यहाँ भी आपको कुछ सेकंड टाइम लग सकता है। तो इस प्रोसेस को कंप्लीट होने तक आपको वेट करना है। चलिए कंप्लीट होने के बाद आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ। आप देख रहे हैं हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने के बाद इस तरह से मैसेज आ जाएगा, your driver was successfully scanned. इसके बाद आपको क्या करना है, इसको क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ओके कर देना है, ये विंडो क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके यहाँ से सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आप इसको चेक कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। इसके बाद ये प्रॉब्लम आपका फिक्स हो जाएगा। यही आज का हमारा टॉपिक था, आपको करके दिखा दिया। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.